हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे। मैं हूं आपका दोस्त sajid alvi। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको 40 ब्रेस्ट के हिसाब से kurti cutting करना बताएंगे। इससे पहले वीडियो में हमने आपको 30, 32, 34, 36 और 38 साइज़ की kurti cutting करना बताया था, जिन सभी का जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आज की इस वीडियो में हम आपको 40 कुर्ती के हिसाब से कुर्ती 40 छाती के हिसाब से kurti cutting करना बताएंगे। तो सबसे पहले हम आपको अपना जो साइज़ है साइज़ बता देते हैं कि हमारा क्या साइज़ होने वाला है। हमारी कुर्ती की या सूट की जो लंबाई यहाँ पर 38 इंच है, 38 इंच है। इसके जो ब्रेस्ट होगी छाती 40 इंच है। कमर का साइज़ यहाँ पर 38 इंच हो, सॉरी 36 इंच होगा, 36 इंच होगा। और इसका जो हिप साइज़ है यहाँ पर 44 इंच है, 44 इंच है। आस्तीन की लंबाई यहाँ पर 6 इंच होगी। आस्तीन की गोलाई, आस्तीन की मोहरी यहाँ पर 13 इंच होगी। पल्ले की जो चौड़ाई यहाँ पर 22 इंच है, 22 इंच है। और आगे गला यहाँ पर 7 इंच होगा और पीछे गले की लंबाई यहाँ पर साढ़े सात, सेवन पॉइंट हाफ इंच होगी। तो अगर आपका कुर्ती का साइज़ या फिर आपके शरीर का साइज़ भी इसी तरीके से है, बिल्कुल सेम यही साइज़ है, तो आपको सेम ऐसे कटिंग कर देनी जैसे हम कटिंग करेंगे। और अगर आपका साइज़ छोटा साइज़ है तो हमारी बाकी वीडियोस देख सकते हैं, जो कि जिन सभी का लिंक हमने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और बाकी बड़े साइज़ की वीडियोज़ देखने के लिए आप इंतज़ार कीजिए, हम इसके बाद बड़े साइज़ की वीडियोस भी अपलोड करेंगे। और बाकी चीज़ों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो कैसी लगी ये भी आप हमें ज़रूर बताइए। तो सबसे पहले यहाँ पर हमारे पास ये 2 मीटर कपड़ा है, इस कपड़े को हमने इस प्रकार से रखा हुआ है। तो पहले आपको अपने कपड़े को ऐसे खोलना होगा और इसमें से आपको अपनी कुर्ती के लिए फ्रंट और बैक पार्ट को निकालना होगा। ये कपड़ा हमारा पूरा इस तरीके से ऐसे फोल्ड है। अब आपको इसको इस प्रकार से फिर से फोल्ड कर देना होगा। तो फ्रंट और बैक निकालने के लिए आपको यहाँ पे जो भी आपका हिप साइज़ है या फिर जो आपका पल्ले का साइज़ है, आपको हिसाब से कटिंग करना है। देखिए 44 इंच हमारा हिप है, इसका जो आधा हिस्सा हिप साइज़ है वो 22 इंच है। तो एक ही चीज़ है, चाहे आप इसके हिसाब से कटिंग कर लो चाहे इस हिसाब से कटिंग कर लो, एक ही चीज़ आएगी। तो जैसे कि यहाँ पे हमारा जो पल्ले का साइज़ है वो 22 इंच है, 22 इंच है, तो हम यहाँ पर 22 ऐसे रखेंगे। और इसमें आपको करीब करीब 5 इंच एक्स्ट्रा, मतलब कि 27 इंच, 27 इंच आपको लेना है ऐसे, ठीक है ना। हमको फिर से दिखा देते हैं। ये देखिए 22 इंच हमारा पल्ला होगा, ये 22 इंच है। हम यहाँ पर इसमें 5 इंच एक्स्ट्रा लेंगे बाकी दबाव वगैरह के लिए, मार्जिन के लिए ऐसे। तो टोटल यहाँ पर 27 इंच हो गया है। जो सेम साइज़ आपको नीचे भी रखना है, 27 इंच, 27 इंच। और अब इस मार्क को ऐसे कटिंग कर देना है आपको। ये देखिए हमारा फ्रंट और बैक के लिए कपड़ा ऐसे कटिंग हो चुका है। अब आपको अपने पूरे इस कपड़े को इस प्रकार से ये फोल्ड कर देना है।
अब इसको आप आप ऐसे करके ये ऐसे मोड़ दीजिए। ये आपकी कुर्ती का ये फ्रंट और ये बैक नीचे वाला पार्ट ऐसे हो गया है। अब आपको यहाँ पे अपने कुछ निशान लगाने हैं अपनी मेज़रमेंट के हिसाब से। तो सबसे पहले हम यहाँ पर इसमें ऊपर की तरफ निशान लगाएंगे। ये ऐसे हमने ऐसे एक सीधा करके ये मार्क लगाया इस प्रकार से। अब आपको यहाँ पर जो भी आपकी मेज़रमेंट है आपको उसका से निशान लगाना है। हम इसे ऊपर से नीचे की तरफ आएंगे। ऊपर से नीचे की तरफ सात इंच पर आपको निशान लगाना है। यहाँ पर आपका ब्रेस्ट और आपका आर्म होल आएगा। इसके बाद साढ़े चौदह इंच पर फोर्टीन पॉइंट हाफ इंच पर निशान लगाना है। यहाँ पर आपकी कमर साइज़ आएगी। और हिप के लिए आपको यहाँ पर साढ़े बीस इंच पर ट्वेंटी पॉइंट हाफ इंच पर निशान लगाना है। इसके बाद बारी आती है लंबाई की। हमारे यहाँ पे जो लंबाई है वो अड़तीस इंच है। अड़तीस का जो हम यहाँ पर इसमें हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे, थर्टी एट पॉइंट हाफ इंच, आधा इंच हमने इसमें एक्स्ट्रा लिया है। अब आपको इन सभी मार्कों को सीधा कर देना है। पहले अपने इस मार्क को सीधा करेंगे और बाकी इसके बाद कर देंगे। फिर से ऊपर आएंगे। हाँ, अब यहाँ पे हम अपना निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे हम अपना जो तीरा रखेंगे वो रखेंगे यहाँ पर साढ़े छः inch, six point half inch रखेंगे। ऐसे मार्क सीधा किया। नीचे की तरफ आपको यहाँ पर साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाना है, फाइव पॉइंट फाइव इंच पर। इसके बाद बारी आती है आपकी ब्रेस्ट की। हमारे यहाँ पे जो छाती है, जो ब्रेस्ट है वो चालीस इंच है, फोर्टी इंच है। फोर्टी का जो चौथाई भाग होगा वो यहाँ पर दस इंच होगा। हम यहाँ पर दस इंच निशान लगाएंगे। फिर इसके बाद इसमें एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे लूजिंग वगैरह के लिए, इस प्रकार से। अब यहाँ पर निशान लगाएंगे नीचे की तरफ। कमर का जो साइज़ है यहाँ पर वो थर्टी सिक्स इंच है, छत्तीस इंच है। छत्तीस का चौथाई भाग यहाँ पर नाइन इंच होता है इस प्रकार से। और इसमें यहाँ पर पौना inch, half plus quarter inch लेंगे इस प्रकार से। ऊपर हमने एक इंच एक्स्ट्रा लिया है, यहाँ पे हमने पौना इंच एक्स्ट्रा लिया है, एक इंच से थोड़ा कम। अब इसके बाद बारी आती है आपके हिप साइज़ की। हमारा यहाँ पे जो हिप साइज़ है वो चवालीस इंच है, फोर्टी फोर इंच है। फोर्टी फोर का चौथा भाग यहाँ पर ये ग्यारह इंच होता है, इलेवन इंच होता है। यहाँ पर हम ऐसे इलेवन इंच पर ऐसे करके ये मार्क लगा देंगे। अब इसके बाद में हमारा जो हिप साइज़ है, जो निशान आपने यहाँ पर लगाया सेम निशान हम यहाँ पर नीचे लगा देंगे ग्यारह पर इंच पर ही। ये आपका मार्किंग तैयार हो गई है आपकी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग। अब आपको यहाँ पे इसको मिला देना है इन सभी मार्कों को आपस में। ये हमारा हिप और पल्ला मिल गया है। इसके बाद में जो बाकी मार्क है वो भी मिला देते हैं। ऊपर की तरफ यहाँ पे आपको हा, हाफ इंच का ऐसे डाउन देना है शोल्डर में, ताकि आपके कंधे पे बिल्कुल चिपक कर आए। अब इसके बाद में यहाँ पे जो आपका आर्म होल है, आर्म होल का मार्क ऐसे करके यहाँ पर ऐसे गोलाई देंगे। ये हम यहाँ पे जो दूरी रखी है करीब करीब यहाँ पर ये डेढ़ इंच की ऐसे करके ये दूरी है, तो आपको भी ऐसे ही करना है। अब यहाँ पे हम इसमें पहले अपना ऊपर का पार्ट कटिंग करेंगे।
ये पीस हमने कटिंग कर दी है निशान के अकॉर्डिंग। अब इसके बाद में जो बैक पार्ट है, बैक पार्ट को कटिंग करना है। बैक पार्ट को आपको हमेशा आगे वाले पार्ट से हाफ इंच एक्स्ट्रा कटिंग करना है, पैंतीस ब्रेस्ट से ऊपर साइज़ में। जो साइज़ पैंतीस ब्रेस्ट से बड़े होते हैं उनमें कटिंग होता है, बाकी में बराबर कटिंग होता है। बैक पार्ट को भी ऐसे एक्स्ट्रा कटिंग करेंगे। यहाँ पे हमने इसकी जो दूरी करीब करीब यहाँ पर दो इंच रखी है। अब आपको यहाँ पे कटिंग करना है। ये जितने भी आपको निशान लगे हैं नीचे, ऊपर से लेकर नीचे तक, आपको हमेशा बराबर में डेढ़ इंच कपड़ा एक्स्ट्रा ले कटिंग करना है, ऊपर से लेकर नीचे तक। अब ये जो आपका निशान लगा हुआ है, यहाँ पे आपको निशान से नीचे की तरफ तीन इंच कपड़ा एक्स्ट्रा लेना है और बाकी कपड़े को काट के बराबर कर देना है। अब इसके बाद आपको एक कट यहाँ पे लगाना है लंबाई में, एक कट आपको लगाना है अपने हिप साइज़ में और एक कट आपको लगाना है यहाँ पर अपने ब्रेस्ट में, ठीक है। तो या फिर कुर्ती यहाँ पर कम्प्लीटली कटिंग हो चुकी है। इसके बाद हम आपको जो आस्तीन है, आस्तीन कटिंग करना बताएंगे। तो बाकी जो बचा हुआ कपड़ा है इसको आप यूज़ कर सकते हैं। ये आप देखिए, ये आपका डबल कपड़ा है, इसको हम यहाँ पर डबल ही रखेंगे। अब इसको हम इस तरीके से यहाँ पर ये फोल्ड कर देंगे, ऐसे इसको मोड़ा। इसमें अब आपको एक निशान यहाँ पर लगाना है, इस प्रकार से निशान लगाया। अब आपको यहाँ पे जो आस्तीन की लंबाई है, आस्तीन की लंबाई निशान लगाना है। यहाँ पे हमारी आस्तीन की लंबाई यहाँ पर सिक्स इंच है, सिक्स का जो हाफ होगा, सॉरी सिक्स इंच है, हम यहाँ पर इसमें हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे, साढ़े छः पर आधा इंच एक्स्ट्रा निशान लगाएंगे। इसके बाद में अब आपको यहाँ पर निशान लगाना है अपना आर्म होल का, ऊपर से नीचे की तरफ यहाँ पर सवा तीन इंच पर ऐसे निशान लगा देंगे। तो ये आपकी आस्तीन हो गई है। अब आपको इन मार्कों को ऐसे करके सीधा करना है। ये मार्क आपके सीधे हो गए हैं। अब इसके बाद में यहाँ पे जो हमारा आर्मोल होगा इस चालीस साइज़ में, तो यहाँ पे हमारा आर्मोल का साइज़ यहाँ पर साढ़े आठ इंच होगा, एट पॉइंट हाफ इंच होगा इस प्रकार से। और इसकी जो मोहरी है वो यहाँ पर तेरह इंच है, तेरह का जो हाफ होगा वो साढ़े छः इंच होगा, सिक्स पॉइंट हाफ इंच होगा। अब आप इस मार्क को ऐसे करके ये सीधा कर दीजिए। अब ऊपर की तरफ आपको यहाँ पे ऐसे गोलाई देनी है और अब इसकी कटिंग कर देंगे। ये इसकी हमने कटिंग कर दिया। अब देखिए यहाँ पे इसमें बारी आती है आपके नीचे के पार्ट की। तो अगर आपको यहाँ पर नीचे के पार्ट में तुरपाई करनी है तो इस निशान से आपको करीब करीब यहाँ पर डेढ़ इंच कपड़ा ऐसे करके एक्स्ट्रा लेना है।
और ये कपड़ा आपका पूरा तुरपाई के लिए ऐसे करके ये ऐसे फोल्ड हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर आपको यहाँ पे तुरपाई नहीं करनी है, आपको यहाँ पे पाइपिंग लगानी है, तो जितना आपका निशान लगा है निशान से करीब करीब क्वार्टर इंच कपड़ा एक्स्ट्रा लेके बाकी पूरे कपड़े को काट दीजिए। फिर आप यहाँ पे तुरपाई पाइपिंग भी लगा सकते हैं, लेकिन अभी इसको हम यहाँ पर तुरपाई के लिए छोड़ देंगे। अब इसके बाद में आपको इसमें एक कट ऊपर लगाना है, एक कट यहाँ पर लगाएंगे और एक कट हम यहाँ पे इसमें ऐसे लगाएंगे। अब इसको ऐसे खोल दीजिए और इसके एक साइड में जहाँ पे निशान लगा हुआ है यहाँ पे आपको ऐसे करके कपड़ा काटना है, करीब करीब आधा आधा इंच कपड़ा काटना है। आधा इंच गोलाई कपड़ा हमने यहाँ पे ऐसे कटिंग कर दिया। ये आपकी आस्तीन कटिंग हो चुकी है। ये आपके आस्तीन का आगे का पार्ट है और ये आपके आस्तीन का पीछे का पार्ट है। तो इस तरीके से आपके स्लीव्स भी इस प्रकार से कटिंग हो गई है। तो ये हमारी कुर्ती है और ये हमारी स्लीव्स है। तो अगर आपकी कुर्ती का साइज़ भी सेम यही है जो कि हमने आपको दिखाया है, तो आप भी इसको अपने अपने हिसाब से अपने लिए इस कुर्ती को ऐसे कटिंग कर सकते हैं। कहीं से आपको ज़्यादा कम नहीं करना पड़ेगा, जैसे निशान हमने लगाए ऐसे निशान लगा कटिंग कर दीजिए। और अगर आपको इससे छोटा साइज जैसे कि तीस, बत्तीस, चौंतीस, अड़तीस और छत्तीस साइज की kurti cutting देखनी है तो देखनी है तो उन सभी का जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इससे बड़े साइज की कुर्ती या फिर इससे या फिर इसी साइज़ के अकॉर्डिंग आपको ब्लाउज़ वगैरह फिर और साइज़ के अकॉर्डिंग आपको ब्लाउज़ वगैरह कटिंग देखना है तो उसके लिए आपको हमारे चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा। हम उन सभी का वीडियोज़ इन सभी के बाद बनाएंगे। तो, तो चलते हैं, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye, thank you and take care. और ये जो बाकी हमारा कपड़ा बचा है इस कपड़े का हम यूज़ करेंगे अपने कुर्ती के नेक वगैरह या फिर डिज़ाइन बनाने के लिए। दोस्तों मिलेंगे अपने अगले वीडियो में।